Hello students, I hope you are all well. So continuing with exercise 6.5, कल हमने बात करी थी एडिशन की कि हम लोग फ्रैक्शंस में एडिशन कैसे करते हैं। आज हम उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो पहले तो मैं मिक्स फ्रैक्शन का एडिशन क्वेश्चन नंबर 8 बताता हूँ, उसके बाद सब्ट्रैक्शन पे चलेंगे। तो let us start with question number 8। Question number 8 क्या कर रहा है, हमको ऐड करना है। तो first of all let us take its A part. A part is 1 1 by 2 plus 2 1 by 4। ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 8? क्वेश्चन नंबर कह रहा है 8 कह रहा है कि आप इस नंबर को, इन दोनों नंबर्स को ऐड करके बताइए। तो अभी तक हमने कैसे किया है, अभी हमारे पास नॉर्मल फ्रैक्शंस थे, ठीक है, या तो फ्रैक्शंस हमारे पास प्रॉपर फ्रैक्शंस थे या इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस थे। मिक्स फ्रैक्शंस पहली बार आए, ठीक है, मगर अपना जो प्रोसीजर रहेगा वो सेम रहेगा, हिलेगा नहीं। प्रोसीजर का पहले स्टेप क्या है, पहले आपके जो भी फ्रैक्शन दे रखे हैं उनको लाइक फ्रैक्शन में चेंज करो, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि मिक्स फ्रैक्शन को लाइक फ्रैक्शन में कैसे चेंज करो। इसके दो तरीके हैं, दोनों ही बताता हूं मैं आपको, ठीक है। पहले वाला तरीका देखो, सबसे पहले क्या करोगे आप, इसको इम्प्रॉपर, दोनों को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करो। कैसे, two into one plus numerator upon two plus four into two plus numerator upon four. Okay, denominator का नंबर वैसा के वैसा रहता है, न्यूमरेटर में क्या हो जाता है आपके पास, जो नंबर डिनोमिनेटर में है उसको ये लेफ्ट साइड वाले नंबर से मल्टीप्लाई करो, जो भी आंसर आए उसको न्यूमरेटर में ऐड कर दो। So this is three upon two plus four two ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन upon four. अब इसको हमको सॉल्व करना है। अब थ्री अपॉन टू की बात करें और सेवन अपॉन फोर की बात करें तो डिनोमिनेटर्स डिफरेंट हैं। थ्री अपॉन टू को हम क्या करेंगे, थ्री अपॉन टू का डिनोमिनेटर जो है वो अपन फोर बनाएंगे, ठीक है। टू और फोर का एलसीएम लेंगे तो आपके पास फोर आएगा। वैसा ही क्वेश्चन है जैसा कल किया था, seven upon four, one upon one. तो ये बना six upon four plus seven upon four. Next step क्या होता है, कॉमन डिनोमिनेटर। कॉमन डिनोमिनेटर आया six plus seven, six plus seven होता है थर्टीन अपॉन फोर आंसर। ओके, इसी तरह से अगला पार्ट देखो इसका, next part B, B part लेके चलते हैं। बी पार्ट के लिए बात करें तो this is two three by four plus three three by four. ठीक है, तो मैंने आपसे कहा था कि इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। Three by five, sorry this is two three by five. हाँ जी, तो मैंने आपसे कहा था इसको सॉल्व करने के हमारे पास दो तरीके हैं, ठीक है। तो दो तरीके हैं, एक मिनट में चेक कर लेता हूँ वीडियो चालू है कि नहीं है। वीडियो चालू है, ओके, तो इसको सॉल्व करने के हमारे पास दो तरीके हैं। दो तरीके क्या क्या हैं कि हम एक तरीका तो वो जो मैंने आपको अभी तक सिखा दिया कि सबसे पहले मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करो और फिर सॉल्व कर लो, ठीक है। दूसरा तरीका ये है कि आप टू थ्री बाय फाइव को ऐसे भी लिख सकते हो, two plus three by five plus three three by four को ऐसे भी लिख सकते हो, three plus three by four, ठीक है। मेहनत तो सारी की सारी वही लगेगी, आपको एलसीएम भी लेना पड़ेगा, ठीक है, मगर कुछ बच्चों को हो सकता है ये वाला तरीका फेवर करे। तो टू प्लस थ्री बन गया आपका five plus three by five plus three by four. अब क्या हो गया, ये हो गया फाइव अपॉन वन। आपको एलसीएम अब किसका लेना पड़ेगा, वन का, फाइव का और फोर का। एलसीएम लोगे आपके पास आएगा ट्वेंटी, तो फाइव को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी से, plus three upon five, five में क्या मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी आ जाए four, three upon four, four में क्या मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी आ जाए फाइव, ठीक है। देखो करना तो हमको यही है, ऊपर नीचे एलसीएम लेके मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि हम लाइक फ्रैक्शन बना लें, ठीक है। बस ये है कि मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं उसमें थोड़ा सा हम चेंजेस कर लिए, अदरवाइज हमारा सारा का सारा प्रोसीजर बाकी का सेम है। तो ये हुआ hundred upon twenty plus three four ज़ा twelve upon twenty plus five three ज़ा fifteen upon twenty. Common denominator आया आपके पास twenty, hundred plus twelve plus fifteen, okay. And इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा one two seven upon twenty, okay. अब मैं ज़रा इसको पीछे चेक कर लेता हूँ एक बार। एक्सरसाइज 6.5 है, क्वेश्चन नंबर 8 का B part, six seven by twenty दे रखा है आंसर, ठीक है। ये भी सही है, बाकी आप इसे चाहें तो मिक्स फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं। मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो सिक्स सेवन बाय ट्वेंटी आएगा, ठीक है। मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कैसे करोगे ये भी बता देता हूँ मैं फटाफट। मिक्स फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं किसी भी फ्रैक्शन को, क्या करेंगे, हमारे पास जो नंबर था न्यूमरेटर में वो तो ऐसे रखेंगे और उसको डिवाइड करेंगे डिनोमिनेटर से, कब तक, जब तक कि हमारे पास डिवीजन और आगे ना हो। तो सबसे पहले तो 20 into six is one twenty, seven remainder. अब 7 क्योंकि 20 से छोटा है तो इतना ही डिवीजन हो, ठीक है। तो ये डिनोमिनेटर में तो 20 रहा, <clears throat> कोटेंट को हम लिखेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई में और लेफ्ट हैंड साइड में, सॉरी मल्टीप्लाई नहीं लेफ्ट हैंड साइड, और 7 को रिमाइंडर को हम लिखेंगे ऊपर, तो सिक्स सेवन बाय ट्वेंटी ये आंसर हो। ओके, होपफुली इसके बाकी के पार्ट्स आप खुद से कर पाएंगे।
और पीछे बेटा मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है और this will be your choice कि आपको आंसर मिक्स फ्रैक्शन में निकालना है कि नहीं। आंसर आप ऐसे पी बाई क्यूब में निकाल लेते हो वो भी करेक्ट है, मतलब कि 127 अपॉन ट्वेंटी ये भी इसके लिए करेक्ट आंसर होता है। अब बात करते हैं हम सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस की, ठीक है। सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस की बात करते हैं। सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस है क्या? सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस बेटा एडिशन की तरह ही है, कुछ अलग नहीं, ठीक है। एडिशन में जहाँ ऐड कर देते, सब्ट्रैक्शन में वहाँ सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। बाकी सारे प्रोसीजर सेम रहेंगे। प्रोसीजर क्या सेम रहेंगे? First of all determine whether the fractions are like और नॉट। अगर लाइक है तो कॉमन डिनोमिनेटर लेके सब्ट्रैक्ट कर लो, अगर लाइक नहीं है तो लाइक बनाओ फिर कॉमन डिनोमिनेटर लेके सब्ट्रैक्ट कर लो। यही फंडा लगता है अपना तो। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका सब्ट्रैक्ट। इसका ए पार्ट नहीं कराऊँगा मैं, क्योंकि ए पार्ट आपको पहले से ही लाइक टर्म्स दे रखा है ए पार्ट में, ठीक है। मैं आपको बी, सी और डी पार्ट कराऊँगा इसका, लास्ट के दोनों पार्ट। तो सी पार्ट उठाते हैं इसका। इसका सी पार्ट है अपने पास eight upon fifteen minus three upon twenty, ठीक है। अच्छा जी, जैसा कि हमको दिख रहा है डिनोमिनेटर्स आर नॉट सेम, तो एलसीएम लेना पड़ेगा। 15 और 20 का आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। 15 और 20 का एलसीएम लेंगे, आप भी लीजिए फटाफट कॉपी में अपने 15 और 20 का एलसीएम क्या आएगा। अपन बार बार लेते रह रहे, मैं बार बार करके बता रहा हूँ, इस बार मैं डायरेक्टली आंसर लिखने वाला हूँ। 15 और 20 का जब आप एलसीएम लेंगे तो आपके पास आएगा 60। चेक कीजिए आप 60 आंसर आ रहा है क्या आपका। अब बात करते हैं एट अपॉन फिफ्टीन, इसमें कुछ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थ्री अपॉन ट्वेंटी, इसमें कुछ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले देखें 15 में क्या मल्टीप्लाई किया जाए कि 60 आ जाए। 15 फोर ज़ा होता है 60। और 20 में क्या मल्टीप्लाई किया जाए कि 60 आ जाए, 20 इंटू थ्री हो जाएगा 60। तो ये बना आपके पास एट फोर ज़ा thirty two upon sixty minus three three ज़ा nine upon sixty. Common denominator लिया, कॉमन डिनोमिनेटर क्या है हमारा 60 है, thirty two minus nine. Numerator बीच वाले साइन के साथ ऐसा कैसा लिख दिया हमने। अब 32 में से 9 गए तो 23 बचा अपॉन 60 और ये हमारा आंसर, ठीक। नेक्स्ट इसका डी पार्ट लेते हैं। D part is five upon eleven minus seven upon twenty two. Once again take the LCM of 11 and 22. I am not going to do, take LCM from now onwards, क्योंकि एलसीएम के बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं एंड आई होप कि आप खुद से कर पाएँ एलसीएम के क्वेश्चंस, ठीक है। तो एलसीएम इसका आएगा, क्या आएगा इसका एलसीएम? 22 आएगा, ठीक है। अच्छा, आ, कुछ लोग इसको डायरेक्ट एलसीएम लेके भी कर लेते हैं बेटा। अगर आप घर पे किसी से, अपने पेरेंट्स से, अपने किसी भाई भैया दीदी से सीख रहे हैं और वो आपको डायरेक्ट एलसीएम लेना बता रहे हैं तो बेटा मोस्ट welcome, वैसे कर लो, ठीक है। मैंने ये तरीका इसलिए ऐसे बताया। अब इनफैक्ट आपकी बुक में भी वो डायरेक्ट एलसीएम लेके तरीका वाला है। डायरेक्ट एलसीएम वाला तरीका कौन सा होता है? 22 ये हो गया, 22 अपॉन 11 is 2, तो 5 इंटू टू कर देंगे, 22 upon 22 is 1, 7 into 1 कर देंगे। ये वाले तरीके की बात कर रहा हूँ। ज़्यादातर बच्चे जो अगर घर में किसी और से पढ़ रहे हैं तो ये वाला तरीका यूज़ कर रहे हो, ठीक है। मैं जो मेथड यूज़ कर रहा हूँ वो सब बच्चे यूज़ कर सकते हैं, वो अलग से इंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो तरीका है इसकी प्रैक्टिस बहुत चाहिए होती है, मगर मैं जो सिखा रहा हूँ उसमें लीस्ट अमाउंट ऑफ प्रैक्टिस से आप आराम से कर सकते हो। तो क्या करना है, एलसीएम लेना है किसका, 22 का और 11 का। तो जब आप एलसीएम लोगे तो एलसीएम निकल के आएगा आपके पास 22। तो 5 upon eleven into something upon something minus seven upon twenty two into something upon something. तो 5 अपॉन 11 में क्या मल्टीप्लाई करें कि 22 आ जाए, 11 में क्या मल्टीप्लाई करें कि 22 आ जाए, 2 मल्टीप्लाई करते हैं। और 22 में तो दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, 1 से मल्टीप्लाई करेंगे। So this becomes 10 upon twenty two minus seven upon twenty two. Common denominator 22, 10 minus seven, 10 minus seven किए तो 3 आया, 3 अपॉन 22 आंसर, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं। Question number 10 question number 8 की तरह है। यहाँ पे आपके पास मिक्स फ्रैक्शन है जिसका सब्ट्रैक्शन करना है। इसका केवल एक पार्ट बताऊंगा मैं, बाकी आपके ऊपर। One four by five minus one one by ten, ठीक है। फर्स्ट मेथड से करेंगे अपन, यूजुअली उसी से करेंगे। क्या करना है हमको, सब्ट्रैक्ट करना है, ओके। तो सबसे पहले तो मिक्स फ्रैक्शन को चेंज करेंगे अपन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे, five into one plus four upon five minus ten into one plus one upon ten. Ten को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे और जो भी आंसर आएगा उसमें प्लस वन कर देंगे। तो five into one is five, five plus four is nine, nine upon five minus ten into one is ten, ten plus one is eleven upon ten. अब हमारे पास फ्रैक्शन तो बन गया, अब ये लाइक फ्रैक्शन नहीं है, तो क्या करना पड़ेगा इसके साथ, इसके साथ एलसीएम लेना पड़ेगा। 5 और 10 का अगर आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम निकल के आएगा आपके पास 10। तो 5 से कुछ मल्टीप्लाई करेंगे क्या, ऊपर नीचे 2 मल्टीप्लाई करेंगे ताकि 10 आ जाए। और 10 से कुछ मल्टीप्लाई करेंगे क्या, कि ऊपर नीचे की डिनोमिनेटर में 10 आ जाए, 1 मल्टीप्लाई करो, सिंपल रखो। तो this is nine to ज़ा eighteen upon ten minus eleven upon ten. तो कॉमन डिनोमिनेटर मेरे पास आ गया 10 और न्यूमरेटर में 18 माइनस 11, तो ये बना आपका 7 अपॉन टेन।
ठीक है, होपफुली टेंथ क्वेश्चन के बाकी के पार्ट्स आप खुद से कर लेंगे। Now I will move on to question number eleven. Question number eleven पे आता हूं मैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन के चार पार्ट्स हैं, तीन मैं करके बताता हूं, बाकी का एक आप खुद से करिएगा। ठीक है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टेन में मैंने दो एक ही पार्ट बताया। इलेवन का ए पार्ट देखो, one three by four. Question number eleven is simplify. आपको जैसा साइन दे रखा है एडिशन सब्ट्रैक्शन वो सब करना है। ठीक है, एडिशन बीच में प्लस का साइन है तो हम ऐड कर देंगे, माइनस का साइन है तो हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, उस हिसाब से चलेंगे। ठीक है, फंड अपना बहुत क्लियर रहेगा कि भाई सबसे पहले आपके फ्रैक्शंस लाइक फ्रैक्शंस होने चाहिए, उसके बाद आगे की बात। तो लाइक तो दूर है, ये तो मिक्स फ्रैक्शन है, तो पहले इनको सॉल्व करो। Four into one plus three upon four, two into two plus one upon two minus five into one plus one upon five. Solve किया तो four plus three seven upon four plus four plus one five upon two plus five, sorry minus आएगा यहाँ पे, माइनस सिक्स अपॉन फाइव। अब एलसीएम निकालना है, क्या है कि अनलाइक फ्रैक्शन है, एलसीएम निकालेंगे। तो वंस अगेन एलसीएम मैं नहीं निकाल रहा, आप वीडियो पॉज कीजिए, एलसीएम निकालिए, चेक कीजिए कि आपका एलसीएम सही आया है क्या। एलसीएम यहाँ पे आएगा ट्वेंटी। तो फर्स्ट वाले की बात करें, seven upon four into something plus five upon two into something minus six upon five into something. सब में कुछ कुछ मल्टीप्लाई होगा ताकि आपके पास डिनोमिनेटर ट्वेंटी आ जाए। फोर में क्या मल्टीप्लाई करें, फाइव, टू में क्या मल्टीप्लाई करें, टेन, और फाइव में क्या मल्टीप्लाई करें, फोर। इससे सबका डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। तो this is numerator तो हो गया थर्टी फाइव और नीचे का हमको पता है ट्वेंटी आएगा। न्यूमरेटर तो हो गया फिफ्टी और नीचे का हमको पता है ट्वेंटी आएगा। न्यूमरेटर तो हो गया ट्वेंटी फोर और नीचे का हमको पता है ट्वेंटी आएगा। तो common denominator twenty, thirty five plus fifty minus twenty four. अब देखो जो ऐड हो रहे हैं उनको पहले ऐड कर लेते हैं। तो थर्टी फाइव प्लस फिफ्टी कितना हुआ हमारे पास, ये हुआ eighty five minus twenty four upon twenty, तो ये बना आपके पास सिक्सटी वन अपॉन ट्वेंटी। ठीक है, आप चाहें तो इसे मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख लिख सकते हैं। मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे तो आंसर आएगा थ्री वन बाई ट्वेंटी, मगर ऐसे भी करेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगला पार्ट देखते हैं इसका, बी पार्ट।
B part is three one by ten plus two one two by five minus two three by ten. Okay, <clears throat> वापस से सॉल्व करेंगे, इस बार थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ। Ten into three is thirty, thirty plus one is thirty one upon ten. Five into one is five, five plus two is seven upon five. Ten to ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी plus three is twenty three upon ten. Okay, अब एलसीएम लेंगे, बहुत ही सिंपल है इसका एलसीएम। इसका एलसीएम आएगा टेन, तो thirty one upon ten into one upon one plus seven upon five into two upon two, denominator ten करना होगा आपको, twenty three upon ten into one upon one is equals to thirty one upon ten plus seven to ज़ा fourteen upon ten minus twenty three upon ten is equals to common denominator thirty one plus fourteen minus twenty three. जो लोग ऐड हो रहे हैं उनको ऐड कर लो। Thirty one plus fourteen is forty five minus twenty three upon ten, minus कर लो ट्वेंटी टू अपॉन टेन, चाहो तो मिक्स फ्रैक्शन कर लो टू टू अपॉन टेन, चाहो तो मत भी करो, ये भी आंसर सही है, ये भी आंसर सही है, ठीक है। अब इस एक्सरसाइज का, इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। Next is C part. C part is three two by three plus four seven by eighteen minus five by six minus one one by two. इस बार चार टर्म है, मगर घबराने की कोई बात ही नहीं है, हम तो वही करेंगे जो हमने सीखा है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन प्लस टू इलेवन upon three, eighteen four ज़ा, हाँ एटीन फोर ज़ा नहीं आता, एटीन फोर ज़ा नहीं आता तो सॉल्व कर लो भाई, वैसे तो सेवेंटी टू है मगर नहीं आता तो क्या करेंगे, एटीन इंटू फोर, एट फोर ज़ा थर्टी टू, फोर वन ज़ा फोर, सेवन। ठीक है, तो मैंने कहा था ना सेवेंटी टू है, मगर नहीं आता तो मल्टीप्लाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। सेवेंटी टू में सेवन ऐड करो तो ये हुआ seventy nine upon eighteen minus five upon six, ऐसा कैसा है ना, हाँ जी, five upon six mix fraction नहीं है तो ऐसा ही छोड़ दो, क्या फर्क पड़ता है। माइनस ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, ठीक, अब हमको क्या करना है, हमको वही पुराना एलसीएम लेना है। तो थ्री, एटीन, सिक्स और ट्वेल्व का एलसीएम लेना है। तो देखो जरा, थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। टू से करें तो three two sorry one two, फिर टू से करें तो वन थ्री वन वन, और फिर थ्री से करें तो एलसीएम में आपके पास क्या आएगा, three into two into three into two, thirty six. LCM निकल के आएगा आपके पास थर्टी सिक्स। तो भाई शुरुआत से शुरू करते हैं। थ्री में क्या मल्टीप्लाई करें कि थर्टी सिक्स आ जाए। थ्री में मल्टीप्लाई करो अट्ठारह, सॉरी बारह, ट्वेल्व अपॉन ट्वेल्व। एटीन में क्या मल्टीप्लाई करें कि थर्टी सिक्स आ जाए। एटीन में मल्टीप्लाई करो टू से, ठीक है। ये एलसीएम लेने की प्रक्रिया हटाता हूं मैं ताकि मेरे पास जगह बन जाए। अच्छा जी, अगली बात, minus five upon six, six में क्या मल्टीप्लाई करेगी थर्टी सिक्स बन जाए, सिक्स मल्टीप्लाई करो, और लास्ट में है माइनस का थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, ट्वेल्व में क्या मल्टीप्लाई करेगी थर्टी सिक्स बन जाए, three upon three, twelve three सा होता है थर्टी सिक्स। तो क्या क्या निकल के आया देखो जी, ये है तो आया इलेवन इंटू ट्वेल्व होता है one three two upon thirty six. Seventy nine into two करेंगे तो नाइन टू ज़ा होता है एटीन और सेवेंटी टू ज़ा होता है one forty, one fifty eight upon thirty six. Minus five six ज़ा करेंगे तो थर्टी अपॉन थर्टी सिक्स और माइनस थर्टीन थ्री ज़ा करेंगे तो thirty nine upon thirty six. ठीक, अब हमारे पास लाइक फ्रैक्शन आ गए सारे के सारे, लाइक फ्रैक्शन आ गए तो काम एकदम आसान। कॉमन डिनोमिनेटर लेंगे, 132 प्लस 158 माइनस थर्टी माइनस थर्टी नाइन। ठीक है, अब भैया कॉमन डिनोमिनेटर न्यूमरेटर की बात करते हैं। जो नंबर का साइन सेम है, देखो एडिशन क्या होता है, अगर दो नंबर्स का साइन सेम है तो एडिशन होता है। तो पहले दो नंबर पॉजिटिव हैं, दोनों का एडिशन होगा zero eight nine two ninety. दूसरे दो नंबर नेगेटिव हैं, दोनों का एडिशन होगा माइनस का सिक्सटी नाइन। अब पहला नंबर और दूसरा नंबर दोनों के साइन डिफरेंट है, साइन डिफरेंट है तो क्या होगा, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन होगा। सब्ट्रैक्शन करेंगे तो क्या आएगा, 290 में से 69 गए तो 10 में से 9 गया तो 1 और 8 में से 6 गया तो 2, 2 1 अपॉन थर्टी सिक्स। ठीक, अब आप चाहें तो इसका मिक्स फ्रैक्शन में भी आंसर निकाल सकते हैं, मगर ये भी सही है। तो इस तरह से इसका लास्ट पार्ट मैंने आपके लिए छोड़ा है। तो आज के लिए होमवर्क क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट कीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट कीजिए, क्वेश्चन नंबर टेन के तीन पार्ट्स और क्वेश्चन नंबर इलेवन का एक पार्ट। मैं समझता हूं कि मैं काफी सारा होमवर्क दे रहा हूं, मगर इस होमवर्क देने के पीछे मेरा आलस नहीं, मेरा ये प्रयास है कि आप लोग, बच्चे लोग, सारे के सारे लोग ढंग से प्रैक्टिस करो। ठीक है बेटा, जितने क्वेश्चन करोगे उतना ढंग से आएगा। ओके, अच्छा जी, next chapter that we are going to start is chapter number ten. अगला चैप्टर जो हम स्टार्ट करेंगे कल से, आज नहीं कर रहे, वो होगा हमारा chapter number ten. Okay, so thank you for your time, have a nice day.